तो इस वीडियो में हम बात करेंगे अर्षास के बारे में यानि कि हम समझेंगे कि अर्षास किसे कहते हैं अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग अर्षास की डेपनेशन किस तरीकी से दी है तो देखो अर्षास के बारे में इतनी सारी डेपनेशन्स हैं और सभी डेपनेशन्स में जो अर्षास्त्री हैं उन्होंने अलग-अलग अपने मत लिश्ट किये कि अर्षास्त्र क्या होता है लेकिन मोटे तोर पर हम अर्षास की जो डेपनेशन्स हैं उनको चार हिस्सों में डिवाइट कर सकते हैं जिसमें पहला है धन संबंदी परिवाशा दूसरा है कल्यान संबंदी परिवाशा हैं तीसरा है सीमित्ता संबंदी परिवाशा हैं और चौता है विकार संबंदी परिवाशा हैं तो हम एक एक करके सबसे पहले हम समझते हैं धन सम्मंदी परिवासा तो जो एड़ाम स्मित थे जिनकों की पाश्यात लोग जो है वो अर्थसास का जनक भी कहते हैं उनकी बुक लिगी थी 1776 में जो कि वेल्ट ऑफ नेशन नाम से भी बहुत पॉपलराइज है उनमें उन्होंने कहा कि अर्थसास्त्र राष्ट्रों के धन के स्वरूप करा कारणों की खो से सम्मंदित है यानि कि अर्थसास्त्र जो है वो इन्होंने धन का विज्ञान को बताया इस डेफिशन की बहुत सा साधन मान लिया है उसी को साध्य मान लिया है यानि कि हर वो चीज़ जो धन से सम्मंदित है के वल वही अर्थसत्र है बाद में जो अर्थसास्त्री थे उन्होंने इसकी आलोचना की और जो मार्शल थे उन्होंने अपनी बुक में प्रिंसीपल सफ एकनोमिक्स 1890 में जो ब अर्थसत्र में व्यक्ति तका समाजिक क्रियाओं के उन भाद की जाश की जाती है जिसका भौतिक सुख्ष के साधनों की प्राति तका उपियोग से बड़ा हनिस संबंद है यानि कि मार्शल ने क्या क्या किया जो पूरी की पूरी अर्थसत्र थी उसको कल्यार के दोश्त् मुद्रा में मापा जा सकता है मुद्रा में व्यक्ति किया जा सकता है उसको उनोंने का कल्यार का वो इससे मुद्रा में मापया ज़ा सकता है उसको आर्थसत्र का तो यह कल्यार संबंदी key picture definition की जो qरो brainBLES इसकी definition है जिसमें जो बुक थी उनकी उसका नाम था NSA of the nature and significance of economic science 1932 में इरोने में कहा कि अर्षास्त वो विज्ञाने जो साध्यों तता सीनित तता अनेक उप्योग वाले साध्यों से सम्मंदित मानविवार का अध्यन करता है यानि कि सीनित साध्यों में अपने साध्य को कैसे पाया जाता है उस अर्षास्त कहा अगर हम विज्ञास संबन दी परिवाश्या की बात करें तो सेमें सनन ने कहा कि जो अर्षास्त है वो विकास का इंजन है यानि कि उन्होंने सारी की सारी जो definition थी वो अर्षास्यों के उप्योग से संबन दीती है लेकिन क्योंकि आप 11 क् में जो economics होगी उसमें एक नम्मर का definition आएगी इसे कहते हैं तो यह जो definition है यह मैंने अपनी नोट्स में मेरे पास हैं उसमें से लिग हुई है e-book में उसमें लिखा हुआ है मैंने कि अर्षास्त सामाजिक विज्ञान है तो सबसे पहले हमने अर्षास्त क्या माना सामाजिक विज्ञान अब सबसे पहले समझीए सामाजिक विज्ञान क्यों कहते हैं देखें विज्ञा सब्सक्राइब करते हैं जैसे कि बेरुजगारी के क्या कारण है कैसे दूर किया जा सकता है क्या इसके परेडाम होंगे यह सब भी एकोनोमिक्स में आता है लेकिन इसलिए एकोनोमिक्स को विज्ञान कहा गया समाजे विज्ञान इसलिए क्योंकि यह मानिवे विवार का ज्यान करता है अर्थसास्त्र के जो नियम होते हैं हो सकता है आज जो नियम हो वह आज से 50 साल ब पता है देखिए सबसे बहुत हमें पता है कि हमारे पास तादने उसकी में थे हमें करना है उनका कुशल्टम आवंटन का क्या मतलब है एक बार समझ लीजिए देखिए एकनोमिक समय इकोल डिस्टिबूशन नहीं सिखाता समान वित्रण नहीं सिखाता बलकि कुशल्टम वित्रण का क्या मतलब हुआ कि जैसे मान लीजिए आपकी फेमली में चार मेंबर है और आपके पास वन इटर दूध है तो सभी के इससे में डाइसो एमल डाइसो में नहीं आना चाहिए बलकि जिसको जरूरत जादा है उसको जादा मिलना चाहिए और जिसको जरूरत कम है उसे कम मिलना चाहिए कभी मैक्सिमम वैल्पर हो पाएगा यान थी एकनोमिक्स हमें एक्वल डिस्टिबूशन नहीं सिखाता बलकि efficient distribution सिखाता है तो एकनमिक्स कहता है कि आपके पास जो स्कीनिस कादन है उसको किस तरीके से डिस्टिबूट किया जाए ताकि क्या मिल सके हमें भोक्ता को अधिक्तम संतुष्टी उत्पादक को अधिक्तम लाव और समाज को अधिक्तम कल्यान मिल सके यानि कि तीन कटिग्री हमने डिवाइड भोक्ता, उत्पादक और समाज, भोक्ता को क्या चाहिए? अधिक्तम संतुष्टी, उत्पादक को क्या चाहिए? अधिक्तम लाग और समाज को क्या चाहिए? अधिक्तम कल्यान, तो जो एकोनोमिक्स जो है, वो इन तीनों की पूर्ती करता है, यानि कि एकोनोमिक्स में हम सीम करने के लावा आप चाहें तो मेरे नोट्स पी ले सकते हैं इसका के लिंक मैंने अपने डिस्केप्स बॉक में नीचे दिया कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छा रहेगा आपके के लिए अभी के लिए इतना ही सेंट्यू